नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने घर पे। तो आज की खबर जो है वो सबको हिला देने वाली है। uppsc plus RO ARO के बारे में दो महत्वपूर्ण सूचनाएं आपको इस वीडियो में मिलेंगी। पहले तो सबसे पहले जो मुझे कहना चाहिए वो ये कहना चाहिए कि जो सूचनाएं आपको इस चैनल से मिलती हैं उनकी सत्यता समय के अनुसार धीरे धीरे प्रमाणित होती रहती है। जितने भी लोगों ने मेरे लाइव सेशन पिछले 4-5 देखे हैं, तब मैंने कहा था कि अभी तो प्रिंटिंग प्रेस भी तय नहीं हुई है पेपर छपने के लिए, और बच्चे कह रहे थे RO ARO के पेपर छप गए हैं। <clears throat> इससे पहले कल जो खबर लगातार वायरल हो रही थी उसे मैं दिखा देता हूं आपको। जिन लोगों ने मुझे मैसेज भी किया, ये रही। क्लियर। 9 केंद्रों पर होगी PCS परीक्षा। समय लेकर इस वीडियो को देखिए और अपनी तार्किक और विश्लेषण की क्षमता को दोनों को चेक कीजिए। आपके कई सारे मैसेज थे, बहुत सारे बच्चों के थे, ये अखबार में आया। लेकिन इससे पहले जो आज का विषय है उसके लिए हम हाजिर हैं यहाँ पे। जो सुबह आज के न्यूज़ में है उन सब चीज़ों को समझना है। और ये सभी बच्चे धन्यवाद के पात्र हैं। 2-3 तो इसमें वो लोग हैं जो हमारे चैनल के नियमित श्रवणकर्ता, श्रोता हैं, विद्यार्थी हैं। और एक भैया का तो कमेंट भी था, ये शायद मैं अभी बताता हूँ उन्हें, <clears throat> जो कैप लगा के थे ये। आपको बहुत बहुत धन्यवाद भैया, आप इस प्रोटेस्ट में शामिल हुए। मुझ पे जो बन सकेगा मैं करूँगा, अन्य लोगों पे जो बने वो आपका सहयोग करें, और normalization नहीं होना चाहिए। आज का मुख्य विषय ये है, राजकीय प्रिंटिंग प्रेस में प्रश्न पत्र छपवाने की कवायद शुरू। मैंने बहुत पहले बता दिया था कि अभी प्रिंटिंग, इसको समझेंगे नहीं उसको, प्रिंटिंग प्रेस अभी शुरू नहीं हुई है। और 2024 मेंस के लिए हमने प्रश्न उत्तर पुस्तिका छपी हुई मिलेगी, उतनी ही जगह दी जाएगी। वही फॉर्मेट है जो आयोग साइज कॉपी बना के देता है आपको, वही फॉर्मेट पे आपको अवेलेबल कराई जाएंगी। आप इस नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। <clears throat> अब आ जाते हैं जिन लोगों को प्री गारंटी से निकालना है और उन लोगों को ऐसा ही मैसेज करना है, सर प्री पास हो गया, मेंस का इनिशिएटिव शुरुआत कर दीजिए, ऐसे करके मैसेज करना है। तो ये आयोग आपको मेल करता है, जब आप मेंस देने जा रहे होते हैं तो वो सब कुछ मेल्स में मिलता है आपको। ऐसे ही जिसको मैसेज करना है तो वो और जो, हाँ एक बात इसमें रह गई, स्पेशल क्लास क्या है
पेज नंबर 176। चाम राजेंद्र।
ये समझा देता हूँ। ये दो वीडियो आपको देख लेनी है बस। स्पेशल क्लास, इससे ये पता लग जाएगा कि क्यों हम 110-20 प्रश्न फंसा देते हैं uppsc में, रो ARO में। इन दो वीडियो से पता लग जाएगा। ये दोनों, ये तो अभी रिलीज नहीं है, ये अपलोड मैंने 3 दिन पहले कर दी थी, आज शाम को अपलोड करूँगा, तब तक चैनल सब्सक्राइब कर लो आप लोग। ये पढ़ाई वाली वीडियो है, ठीक। आज की स्थिति में जो स्थिति बन रही है उसमें अभी प्रिंटिंग प्रेस फाइनल नहीं हुई है। इस प्रिंटिंग प्रेस में लोक सेवा आयोग के साथ साथ अन्य सरकारी एग्जाम की परीक्षाओं के प्रश्न पत्र छापे जाएंगे। विचार ये चल रहा है कि सरकारी प्रेस में ही यह काम करवाया जाए और इसके लिए एक कमेटी बनवाई गई है। देखिए, राजकीय मुद्रणालयों का निरीक्षण करके रिपोर्ट देगी। फुल प्रूफ बनाने के लिए हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं। अभी प्रश्न पत्र निजी प्रिंटिंग प्रेस में छपवाए जाते हैं। उच्चतर स्तर पर हुए विचार विमर्श के बाद निष्कर्ष निकला कि अगर प्रश्न पत्र राजकीय प्रिंटिंग प्रेस में छपवाए जाएं तो लीक होने की समस्या पर काबू पाया जा सकता है। <coughs> यूपी में लखनऊ और प्रयागराज में राजकीय प्रिंटिंग प्रेस है। हाल ही में शासन स्तर पर उद्योग, अब देखिए यहाँ लोक सेवा आयोग, सॉरी उद्योग, पीडब्ल्यूडी, गृह विभाग, उत्तर प्रदेश राज्य लोक सेवा आयोग, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा आयोग के अधिकारियों की संयुक्त बैठक हुई। ये कल मीटिंग है, अभी कुछ दिन पहले भी मीटिंग हुई थी। इसमें तय हुआ कि इन विभागों की एक संयुक्त कमेटी बनाई जाए जो लखनऊ और प्रयागराज की राजकीय प्रिंटिंग प्रेस का मुआयना करें, साथ ही रिपोर्ट दें कि यह व्यवस्था लागू करने में कौन कौन से कदम उठाए जाने जरूरी हैं। तो जब अभी तो ये कमेटी बनेगी, ये कमेटी उन मुद्रणालयों का निरीक्षण करेगी, तब पेपर छपेगा। इस खबर का पूरा मतलब ये है। ये मेरा एक पेज कहीं वायरल हो रहा है, पी फॉर पढ़ाओ, बहुत बढ़िया पेज है। ये किसने भी डाला है वो मेरा पेज डाला है, बहुत अच्छी लाइक्स और कमेंट्स और शेयर्स भी अच्छे मिले हैं। ये मेरे नोट्स का एक पेज है, पहला ही पेज है प्राचीन भारत के इतिहास का। <coughs> अब जिन लोगों को, जैसे कुछ नौकरियां अभी सचिवालय में आने वाली हैं, बी लिब एम लिब वाली, एमबीए करके पोस्ट आती हैं, आपको पता ही है uppsc में बहुत कम कट ऑफ जाती है उनकी, क्योंकि ये बच्चा बड़ा मुश्किल होता है एमबीए किया हुआ ढूंढना, और वो सिविल की भी तैयारी कर रहा हो, क्योंकि गट्स तो चाहिए प्री पास करने के लिए। और बड़ी मज़ेदार बात है लोक सेवा आयोग की, देखिए आप प्री की कट ऑफ अलग अलग नहीं निकाल पाते। ये इतने तेजस्वी लोग हैं, अभी मैं आप समझिए प्री की कट ऑफ अलग अलग नहीं निकाल पाए हैं ये लोग। उत्तराखंड का जब पिछली बार का पीसीएस हुआ था तो हर एक पोस्ट के लिए अलग अलग एलिजिबिलिटी के हिसाब से प्री की कट ऑफ निकाली थी। इन्होंने वो डिटेल ली ही नहीं है, बीएड वाली डिटेल ली ही नहीं।
क्या क्या डिग्रियां हैं वो सब फिल ही नहीं कर पा रहा बच्चा, तो प्री की कट ऑफ में फिर चक्कर पड़ेगा, अलग अलग निकाल नहीं पाते ये लोग, और अपने आप को अब सबसे उच्च बौद्धिक स्तर वाले प्राणी समझते हैं। उत्तराखंड की अलग अलग आई थी। जिन लोगों को अच्छा विश्वविद्यालय है, मंगलायतन विश्वविद्यालय, वहाँ आप संपर्क कर सकते हैं। ये मंगलायतन बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी है, BA MBA। हाँ एक बात और, ये LT grade वाली वैकेंसी थी, इसे जान लो आप लोग, बता रहा हूँ मैं अभी। LT grade नियमावली यही है, हाँ LT grade वाले 7814 पद। <coughs> इसमें क्या हो गया भैया, देखो मैं सिखा रहा हूँ, BEd की MCA अगर आपने कर ली ना, MCA, तो ये कंप्यूटर टीचर की लगभग 1800 पोस्ट में से 1700 पोस्ट खाली रह गई थी, पुरानी बात है, मैंने बताई थी, केवल 35 पदों पर ही नियुक्ति हुई। तो यहाँ पे इन्होंने क्या किया है, नियमावली में सुधार करके MCA को एलिजिबल कर दिया है कंप्यूटर टीचर के, क्योंकि कंप्यूटर टीचर मिले नहीं थे, तो BEd की ज़रूरत नहीं पड़ेगी यहाँ पे आपको। बिना BEd के यदि आपने MCA किया है, हाँ BEd वाले और A level वाले एलिजिबल हैं, BCA plus BEd eligible है, लेकिन अगर MCA कर लिया है तो BEd की आवश्यकता नहीं है। तो जिन्हें भी MCA करना हो वो मुझसे संपर्क कर सकते हैं। <coughs> O level जुलाई सेशन के लिए आप लोग तैयार हो जाओ। और ये 9997295322। अब सबसे बड़ी बात यह है, यहाँ पे जो सोचना है आप सभी लोगों को, अपनी एनालिसिस करो कि इतनी सब स्थिति होने के बावजूद क्या 7 और 8 को एग्ज़ाम कराया जा सकता है। अब 7 और 8 को कराने पे अभी कैंडल मार्च भी है, ये विरोध बढ़ता ही जाएगा। 2 दिन में एग्ज़ाम नहीं होना चाहिए PCS का, नहीं RO ARO का एग्ज़ाम। ये दोनों बड़े पद हैं, यहाँ पर देश के सबसे अच्छी सबसे टैलेंटेड युवा शक्ति काम करेगी, और अगर वो युवा शक्ति आपने कहीं से अनुपयोगी या अनुपयुक्त व्यक्ति वहाँ पर चुनकर बैठा दिए तो देश और उत्तर प्रदेश का भविष्य किस ओर जाएगा। माननीय योगी जी से अनुरोध है कि एनी how किसी भी तरीके से इन दोनों परीक्षाओं में normalization नहीं होना चाहिए। एक लूप होल क्यों खोल रहे हो, क्यों रास्ता दिखा रहे हो कि यहाँ से एक तरीका है जिस तरीके से अनुपयुक्त व्यक्तियों को रोजगार या नौकरी दी जा सकती है। बस इतना ही कहना है। आप सभी लोगों का सपोर्ट चाहिए। आप सभी लोगों ने मेरी बात सुनी, बहुत बहुत धन्यवाद। मैं सभी का तहे दिल से आभार व्यक्त करता हूँ। तब तक आप लोग चैनल सब्सक्राइब कीजिए और इन दो वीडियोस को आप, ये जो दो वीडियोस हैं ये आप ज़रूर देख लीजिए, जिससे ये पता लग जाए कि आखिर वो क्या चीज़ है जिससे 100 में हर बार कहता हूँ कि 100 प्रश्न फंसेंगे, तो वो यही है। Have a nice day, bye.